Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज मैं आपके साथ गुड़ और तिल के बने हुए लड्डू की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये लड्डू टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी होते हैं, तो सर्दियों में तो हमें ये लड्डू ज़रूर खाने चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं ये लड्डू रेसिपी। सबसे पहले मैंने एक कप सफ़ेद तिल लिए हैं और तिल को कढ़ाई में डाल दिया है। अब मैंने गैस का फ्लेम लो रखा है और लो फ्लेम पर हमें इन तिल को भूनना है। गैस का फ्लेम हाई या मीडियम बिल्कुल ना रखें, वरना जो तिल है ना वो जल जाएंगे और लड्डू का टेस्ट कड़वा आएगा। तो लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें तिल को रोस्ट कर लेना है। जैसे जैसे आप इन्हें भूनेंगे ये फूलने लगेंगे। जब सारे तिल फूल जाएं तो इसका मतलब कि तिल हमारे जो हैं वो रोस्ट हो चुके हैं। तिल का हमें कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना है, इनको बस आप दो से ढाई मिनट तक ही भूनेगा, क्योंकि इतनी देर में तिल भुन के तैयार हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इन्हें लगातार चलाते हुए भून रही हूँ। तो अब जो तिल है ना वो फूलने लगे हैं और तिल अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और तिल को एक अलग बर्तन में निकाल लेना है। इस कढ़ाई में हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे वरना ये जल जाएंगे। तो यहाँ मैंने एक बोल में ये तिल ट्रांसफ़र कर लिए हैं। और अब गैस पर मैंने फिर से कढ़ाई रख दी है और एक चम्मच इसमें घी डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे गुड़। हमने एक कप तिल लिए थे और एक कप ही हम गुड़ लेंगे। तो गुड़ को मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस दो चम्मच ही काफ़ी होगा। पानी डालने से क्या होगा कि गुड़ चिपकेगा नहीं और घी डालने से इसमें शाइन आएगी, इसलिए मैंने घी डाला है। अब यहाँ पर लगातार चलाते हुए हम गुड़ को पिघला लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने अभी लो रखा है, लो फ्लेम पर हम इसे पिघला रहे हैं। और ये देखिए जो गुड़ है ना वो पिघलने लगा है, पूरा गुड़ पिघल चुका है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। तो यहाँ पर गुड़ में हल्का सा उबाल आने देते हैं। ये देखिए जो गुड़ है ना उसमें उबाल आने लगा है, एकदम सफ़ेद सा हो चुका है, ये झाग बन रहा है इसमें। तो बस अब हमें इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो जो लड्डू है ना वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाते हैं। तो बस इतना ही पकाएं और अब आप गैस का फ्लेम लो कर दें और लो फ्लेम पर ये तिल इसमें आप सारे डाल दें। और ये मैंने ली है चार पाँच इलायची दरदरी कुटी हुई, ये भी इसमें डाल दी है। ये इलायची डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, बट मैंने फ्लेवर के लिए ये इलायची ऐड की है। अब इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ नहीं करना है, वरना ये अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो लो फ्लेम पर बहुत ही अच्छे तरीके से तिल और गुड़ को मिक्स कर लीजिए और अब इसे आप एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पर ही इसी तरीके से मिक्स करते हुए पका लीजिए। अब ये देखिए ये बहुत ही अच्छी तरीके से गुड़ तिल वगैरह मिक्स हो चुके हैं और मैंने दो मिनट तक इसको अच्छे से लो फ्लेम पर मिक्स करते हुए पका लिया है। तो बस अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक अलग प्लेट में निकालेंगे। तो यहाँ पर ये एक प्लेट में इस मिक्सचर को मैं निकाल रही हूँ, गुड़ और तिल के मिक्सचर को।
और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है, इससे हम अभी लड्डू नहीं बना सकते। हल्का सा इसे ठंडा होने दीजिए, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे। अगर आपने बहुत ज़्यादा ठंडा कर लिया ना इसे, तो भी इससे लड्डू बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो हल्का सा ठंडा होने दीजिए इसे। अब इस तरह स्पून से इसे थोड़ा सा मैं प्लेट में फैला लूँगी और फिर इससे मैं लड्डू बनाऊँगी। मिक्सचर को हमें इतना ही गर्म रखना है बस कि इसे हम हाथों से हैंडल कर सकें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये गर्म हुआ तो भी लड्डू बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा और ज़्यादा ठंडा हो गया तो लड्डू नहीं बन पाएंगे। अब यहाँ पर मैंने हाथों पर थोड़ा सा घी लगा लिया है, आप घी या पानी कुछ भी लगा सकते हैं। और इसमें से हम थोड़ा सा ये तिल और गुड़ का मिक्सचर लेंगे और इस तरीके से गोल गोल लड्डू तैयार करेंगे। ये देखिए, जो हमारा ये मिक्सचर है ना तिल और गुड़ का, वो एकदम परफेक्ट है, बहुत ठंडा नहीं हुआ और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है। मैं आसानी से लड्डू बना पा रही हूँ। बस आपको क्या करना है कि आप थोड़ा जल्दी जल्दी लड्डू बनाने हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप ज़्यादा देर करेंगे ना ये ठंडा होता जाएगा और लड्डू फिर बनाने मुश्किल हो जाएंगे। तो जल्दी जल्दी से हाथ चलाइए और लड्डू बनाते जाइए। ये देखिए, बहुत ही सुंदर गोल मटोल हमारे लड्डू बनके तैयार हो रहे हैं। ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान होता है। गुड़ और तिल के लड्डू खाने में टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं, तो आप इन्हें एक बार बनाकर एक महीने तक के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। और घर में बच्चे हों या बड़े, सभी इन्हें खाइए, सभी के लिए फ़ायदेमंद है। अब ये मैंने सारे लड्डू बनाकर रख लिए हैं। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना लड्डू, तो है ना बहुत ही आसान इन्हें बनाना। तो इस makar sankranti आप भी ये लड्डू ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।